अभी सब्सक्राइब करें राम टेक्निकल टिक यूटूब चैनल को और इस बैल आइकन को भी प्रेस करें हमारी आने माली सभी लेटेस्ट टैक्नियोजी वीडियो सबसे पहले दिखने के लिए जो तेरी रातों में सांसे थी चली याद है ना याद है ना अभी सब्सक्राइब करें आपके अपने यूटूब चैनल राम टेक्निकल टेक में अजकी वीडियो के मादे हमसे में एंड़ाइब फोन के कुछ सीक्रेट्स को अपको शेयर करूंगा इन को यूज करके आप बहुत सारा कुछ कर सकते हो बहुत ही असानी से अपने अपने अ अपने फोन को फॉर्मिट कर सकते हो अपने फोन की आल इंफोमेशन को जान सकते हो तो कौन-कौन से वो सीक्रेट्स को और कैसे हम उसको यूज करेंगे यह सारा कुछ मैं आपको पूरे डेटेल में कम्प्लीट जानकारी देने बाला हूं तो सुरू से लेके लास तक इस व तो फ्रेंट्स यहां पर जो सबसे पहला कोड है उसकी हैं अपने फोन का आई एम याई नंबर टैग कर सकते हैं ठीके फ्रेंट्स देख सकते हैं बहुत ही आजानी से तो सबसे पहले फ्रेंट्स हमें अपने फोन के डायलर पैड में जाना है और यहां पर प्रेंट्स करना तो हमारे जो phone का EMI number है वो आ जाएगा तो मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए friends यह नीचे है यहाँ पर मेरे phone का EMI number आ गया है ठीक है friends तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो बहुत ही आसानी से अपने phone का EMI number देख सकते हो तो यहाँ पर जो दूसरा code है उसकी help से हम क्या कर सकते है अपने phone को फॉर्मेट कर सकते है तो अगर हमें phone को फॉर्मेट करना इन code के थरो तो हमें क्या करना पड़ेगा डाइलर पैट में जाना है और यहाँ पर टाइप करना है हैज 2767 स्टार 3855 ओर जैसी फ्रेंड्स आप हैस प्रेस्ट करोगे तो आपको जो फोन होगा फोर्मेट हो जाएगा अगर यह कोड आपके फोन को सपोर्मेट होगा थीक है तो मुझे अभी फॉर्मेट नहीं करना है मुझे बस आपको बताना था तो यहां पर friends मैं तीसरे कोट की बात करता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा यूसफूर हो सकता है आपके लिए तो अगर आपके फोन को या फिर आप किसी के भी फोन को पूरी information उसके बारे में जानना चाहते हो पूरी details निकालना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा डाइलर पैट में जाके यहां पर टाइप करना पड़ेगा star hedge star hedge 4636 hedge star hedge ठीक है अब जैसे friends आप hedge style type करोगे star तो फिर जो पूरी details होगी वो आ जाएगी ठीक है friends यहां पर देखिए अब यहां पर देखिए friends हमें क्या करना है one by one चलना है ठीक है तो जैसे की phone 1 आप फर्स्ट वाले option पर क्लिक करोगे तो यहां पर जो आपकी पहली sim होगी उसके वारे में सारी details बता देगा कि आपके पहली sim में कौन सी नेटवर्क की sim पड़ी हुए ठीक है उसके बाद देखिए network से connect है नहीं है तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो पहले बाले की कर सकते हो और बैक आने के बाद यहां पर दूसरे sim की यहां से शेक कर सकते हो ठीक है तो यह तो रही बाद sim की अब हम बात करते हैं बैटरी information की ठ फोन की कैसी है जैसे की फ्रेंट यहां पर देख सकते हो बैटरी स्टेस नॉट चार्जिंग ठीक है मेरा फोन अभी चार्ज जहीं है बैटरी लेबल 14% दिखा रहा है उसके बाद देखिए बैटरी हेल्थ ठीक है गुड यहां जो मेरी बैटरी की हेल्थ है वो अभी अच् ठीक है यहां पर देखिए तो यहां पर यहां पर बदा देगा कि आपने रिसेंटली कौन कौन सी एप्लिकेशन को यूज करा है आप अपने फोन में जितनी भी एप्लिकेशन को यूज करोगे तो वो सारी की सारी यहां पर आ जाएंगी ठीक है तो इस तरह से आप यहां प सब्सक्काहत रहा है अगर यहां से कनेक्ट होता तो दिखा देता कि कॉंवसे कनेक्ट है थी तो ओत आप इस तरह से प्रक्तकर प्रक्त programme है आप अथ थी ऐसानी है Trump बहुत ही यह आपिछपिटरी इस कर सकते है bigger आपको और कोर्स के बारे में अगर जानना है तो डिसक्पशन चेक कर लिजेगा उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर फैंड्स आपको इसके रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप मुझे पूछ सकते हैं मुझे बता सकते हैं आपको यह वी प्रेस्ट।